महादेव के इस वरदान के कारण द्रोपदी की हुई थी पांच पांडवों से शादी, जाने कहानी। Mahabharat के अहम पात्रों में शामिल पांचाली यानी कि द्रोपदी के बारे में आपने कई कथाएं सुन रखी होंगी। द्रोपदी का नाम न लिया जाए Mahabharat में तो उनके बिना Mahabharat अधूरी है। इस कहानी में द्रोपदी बहुत ही जरूरी थी। अगर द्रोपदी न होती तो Mahabharat की कहानी ही कुछ अलग हो जाती। उनके जीवन में हर घटना पर प्रश्न उठे हैं। द्रोपदी के चरित्र को लेकर भी लांछन लगाया गया। सबसे बड़ा लांछन तब लगा जब उन्होंने पांच पुरुषों से विवाह किया था। वहीं लोगों के मन में सवाल भी उठते होंगे कि उन्होंने पांच पुरुषों से विवाह क्यों किया, तो बता दें कि इसके पीछे भी पिछले जन्म की कहानी है। बताते हैं आज आपको इसके बारे में। बता दें कि पूर्वजन्म में द्रोपदी एक ब्राह्मण की पुत्री थी। इनके पति की मृत्यु हो जाने के चलते इन्हें वैधव्य का सामना करना पड़ता था। द्रोपदी ने ब्राह्मणों और साधुओं की बड़ी सेवा की थी। साधुओं की कृपा से इन्होंने स्थाली दान व्रत किया था। इस व्रत से उन्हें यह वरदान मिला कि वह देवी लक्ष्मी के समान होंगी। पूर्वजन्म में अल्पायु में ही विधवा हो जाने के चलते द्रोपदी ने ऋषियों की सलाह पर महादेव की तपस्या करना शुरू कर दिया। तपस्या के कारण भगवान शिव प्रसन्न है और उन्होंने द्रोपदी से कहा, तू मनचाहा वरदान मांग ले। इस पर द्रोपदी इतनी प्रसन्न हो गई कि उसने बार बार कहा, मैं सर्वगुणयुक्त पति चाहती हूँ। भगवान शंकर ने कहा, तूने मनचाहा पति पाने के लिए मुझसे पांच बार प्रार्थना की है, इसलिए तुझे दूसरे जन्म में एक नहीं पांच पति मिलेंगे। तब द्रौपदी ने कहा, मैं तो आपकी कृपा से एक ही पति चाहती हूँ। इस पर शिवजी ने कहा, मेरा वरदान व्यर्थ नहीं जा सकता है, इसलिए तुझे पांच पति ही प्राप्त होंगे। विवाह के बाद में द्रोपदी पांचों पांडव के एक एक पुत्र को जन्म दिया। युधिष्ठिर के पुत्र का नाम प्रतिविंध्य, भीमसेन से उत्पन्न पुत्र का नाम सुतसोम, अर्जुन के पुत्र का नाम श्रुतकर्मा, नकुल के पुत्र का नाम शतानिक, सहदेव के पुत्र का नाम श्रुतसेन रखा गया था।